नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका ब्रेकिंग में इंडिया में विकेट कीपर बल्लेबाद विजिशब पन्थ वोटिल सलामी बल्लेबाद शिखर दवन के विकल प्रतौत पर इंग्लैंड रवाना हो गया धवन हाला कि इंडिया से जुडने के बाद प्रेक्टिक शुरू कर देंगे वर्ल्ड कप के लिए जब टीम चुनी गए ती तब पन्थ को चैन करता होने नजर अंदास किया था और दिनेश कार्तिक को चुना था हाला कि 21 साल का ये खिलाड़ी शुरूआती प्लेइंग 11 में चैन के लिए उपलब दहीं होगा तोकि दवन पर अंती पैसला लेने के बाद ही पंत को मौका मिले की संभावना बनेगी ख़बरों के मुताबिक भारती टीम मेनेजमेंट दवन की चोर से जुड़ी पूरी रिपोर्ट ICC टेकनिकल टीम को सौपेगी इसके बाद रिप्लेस्मेंट का अंग्रोद किया जाएगा आपको बता दे शिखर दवन के अंगूटे में फैक्चर है और इस कारण रतीन सब्ता के लिए मैदान से दूर हो सकते हैं ऐसी आशंका भी जताई जा रहे हैं कि वे निउजिलैंड और पाकिस्तान के साथ होने वाले दोनों मैचों में खेल नहीं सकेंगे बी सी सी आई ने कहा है दवन इस समय बी सी सी आई की मेडिकल टीम की देखरेक में तीम प्रबंदन ने फैसला किया है कि दवन इंग्लैंड में ही रहेंगे और उनकी चोट पर नजर रखी जाएगी दवन को बायांत की तरजनी और अंगूटे के बीच में चोट है के बाद दवन ड्रेसिंग रूम में बैटे रहें और बर्स से चोट की सिकाई करते रहें वे फिल्डिंग के लिए मैदान पर नहीं उतर सके थे रवीन जडेजा ने दवन की जगा फिल्डिंग की तो जब टीम में नहीं चुना गया ता तब कई लोगों ने इस पनी रशा